प्रेम से बोलो, राधे राधे। प्रिय भक्तों, आज हम एक भक्त की राधा रानी के प्रति अपार भक्ति और राधा रानी के अपने भक्तों के प्रति प्रेम की बहुत सुंदर सी कथा सुनने जा रहे हैं। एक संत बरसाना में रहते थे और हर रोज सुबह उठकर यमुना जी में स्नान करके राधा जी के दर्शन करने जाया करते थे। ये नियम हर रोज का था। जब तक राधा रानी के दर्शन नहीं कर लेते थे, तब तक जल भी ग्रहण नहीं करते थे। दर्शन करते करते तकरीबन उनकी उम्र अस्सी वर्ष की हो गई थी। आज सुबह उठकर रोज की तरह जब यमुना में स्नान किया और राधा रानी के दर्शन को गए, दर्शन करते करते उनके मन में भाव आया कि मुझे राधा रानी के दर्शन करते करते आज अस्सी वर्ष हो गए, लेकिन मैंने तो आज तक कुछ भी नहीं चढ़ाया है। जब सभी मेरी राधा रानी के लिए कुछ ना कुछ लाते हैं तो मैं भी अपनी राधा रानी के लिए कुछ ना कुछ लेकर ज़रूर आऊँगा। लेकिन क्या? तो संत जी ये सोचकर अपनी कुटिया में आ गए। सारी रात सोचते सोचते सुबह हो गई। उठे, उठकर स्नान किया और आज अपनी कुटिया में ही राधा रानी के दर्शन और पूजन किया। दर्शन के बाद मार्केट में जाकर सबसे सुंदर वाला लहंगा और चुनरिया का कपड़ा लेकर आए और अपनी कुटिया में आकर अपने ही हाथों से लहंगा चुनरिया को तैयार कर लिया और मन में सोचा कि इस लहंगा चुनरिया को अपनी राधा रानी को पहनाऊंगा तो बहुत ही सुंदर लगेंगी मेरी राधा रानी। ये सोच करके आज संत जी उस लहंगा और चुनरिया को लेकर राधा रानी के मंदिर को चले। इतने में एक बरसाना की लड़की लाली आई और बाबा से कहने लगी, बाबा आज बहुत ही खुश हो, क्या बात है? बाबा बताओ ना। तो बाबा ने कहा, लाली आज मैं बहुत खुश हूँ। आज मैं अपने हाथों से राधा रानी के लिए लहंगा चुनरिया बनाकर लाया हूँ। ये लहंगा चुनरिया को राधा जी को पहनाऊंगा तो मेरी राधा रानी बहुत सुंदर दिखेंगी। लाली ने कहा, बाबा मुझे भी दिखाओ ना, आपने लहंगा चुनरिया कैसी बनाई है? लहंगा चुनरिया को देखकर लाली बोली, अरे बाबा, राधा रानी के पास तो बहुत सारी पोशाक है, तो ये मुझे दे दो ना। लेकिन बाबा ने उसे वो लहंगा चुनरिया देने से मना कर दिया और कहा कि ये राधा रानी के लिए है। लेकिन उस छोटी सी बालिका ने उस महात्मा का दुपट्टा पकड़ लिया और बोली, बाबा ये मुझे दे दो। पर संत भी जिद करने लगे कि दूसरी दिलवाऊंगा, ये नहीं दूंगा। लेकिन वो बच्ची इतनी तेज थी कि संत के हाथ से लहंगा चुनरिया छुड़ाकर छीन कर भाग गई।
बाबा को बहुत दुख लगा कि मैंने आज तक राधा रानी को कुछ नहीं चढ़ाया, लेकिन जब लेकर आया तो लाली लेकर भाग गई। ये सोचकर वे उन्हीं सीढ़ियों पर बैठकर रोने लगे। इतने में कुछ संत वहां आए और पूछा, आप क्यों रो रहे हैं? तो बाबा ने उन संतों को पूरी बात बताई। संतों ने बाबा को समझाया और कहा कि आप दुखी मत हो, कल दूसरी लहंगा चुनरिया बनाकर राधा रानी को पहना देना। इस प्रकार रोना तो बंद हुआ, पर मन खराब था क्योंकि कामना पूरी नहीं हुई थी। तो अनमने मन से राधा रानी का दर्शन करने संत जा रहे थे और मन में यही सोच रहे थे कि मुझे लगता है कि किशोरी जी की इच्छा नहीं थी, शायद राधा रानी मेरे हाथों से बनी पोशाक पहनना नहीं चाहती थी। ऐसा सोचकर वे बड़े दुखी थे। थोड़े ही देर बाद मंदिर के पट खुले तो संतों ने कहा, बाबा देखो, आज हमारी राधा रानी बहुत ही सुंदर लग रही है। संतों की बात सुनकर जैसे ही बाबा ने अपना सिर उठाकर देखा तो जो लहंगा चुनरिया बाबा अपने हाथों से बनाकर लाए थे, वही लहंगा चुनरिया राधा रानी ने पहना हुआ था। बाबा बहुत ही खुश हो गए और राधा रानी से कहा, हे राधा रानी, आपको इतना भी सब्र नहीं रहा, आप मेरे हाथों से मंदिर की सीढ़ियों से ही लहंगा लेकर भाग गई, ऐसा क्यों? श्री राधा रानी ने कहा कि ये केवल पोशाक नहीं है, इसमें आपका प्रेम है। मुझसे रहा नहीं गया तो मैं खुद ही आपके पास आकर आपसे लहंगा चुनरिया छीनकर भाग गई। प्रिय भक्तों, राधा रानी की कृपा आप सभी पर हमेशा बनी रहे, इस मनोकामना के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। जय श्री राधे।